इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Boiron Kali Bichromicum Dilution 6C एक होम्योपैथिक उपचार है जिसका उपयोग पारंपरिक रूप से पेट संबंधी विकारों के इलाज के लिए किया जाता है। ये गैस्ट्रिक गड़बड़ी को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है जो पेट, आंत, वायु मार्ग, हड्डियों, रेशेदार ऊतकों, गुर्दे, हृदय और यकृत के श्लेष्म झिल्ली को प्रभावित करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये ग्रसनी, स्वरयंत्र, ब्रांकाई और नाक की सख्त, रेशेदार और चिपचिपी धाराओं वाली सूजन संबंधी स्थितियों को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। दो, ये कंजंक्टिवा, बच्चों में बंद नाक के प्रबंधन और दुर्गंधयुक्त नाक सेप्टम के अल्सर को कम करने में सहायता कर सकता है। तीन, ये गले की सूजन के साथ साथ मल की लालिमा और सूजन को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। चार, यह उपाय पैरोटिड ग्रंथियों, टॉन्सिल, सूजन और यूवुला की सूजन को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है। पाँच, ये श्वसन संबंधी स्वास्थ्य को प्रबंधित करने में मदद कर सकता है, जैसे अत्यधिक पीली, चिपचिपी और रेशेदार बलगम वाली खांसी के साथ खांसी आना।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।